अचानक आधी रात को स्कॉटलैंड के खिलाड़ियों के कमरे में पहुंचे रोहित और कोहली, फिर देखिए क्या हुआ। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही खूबसूरत पल दुनिया को देखने को मिला, जिसकी तारीफ स्कॉटलैंड क्रिकेट करते थक नहीं रहा है। आपको बताएंगे पूरी खबर, लेकिन उससे पहले अगर आपको भी रोहित और राहुल की धमाकेदार बल्लेबाजी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों, T20 विश्व कप के सेमीफाइनल में पहुंचने की Team India की उम्मीदें अभी भी बरकरार है। शुक्रवार को भारत ने स्कॉटलैंड पर 8 विकेट से बड़ी जीत दर्ज की। इस जीत के बाद Team India Pakistan और न्यूजीलैंड के बाद Group-2 के पॉइंट्स टेबल में तीसरे स्थान पर आ गई है। भारत के अब 4 मैच में 2 जीत के साथ 4 अंक हो गए हैं। दोस्तों, यह मैच एक तरफा रहा। पहले भारतीय गेंदबाजों ने स्कॉटलैंड की टीम को महज 85 रन पर ऑल आउट कर दिया और फिर बल्लेबाजों ने 6.3 ओवर में जीत के लक्ष्य को 2 विकेट गंवाकर हासिल कर लिया। भारतीय टीम को नेट रन रेट बेहतर करने के लिए 43 गेंद में जीत का लक्ष्य हासिल करना था, लेकिन रोहित शर्मा और केएल राहुल की सलामी जोड़ी ने टीम को ऐसी तूफानी शुरुआत दिलाई कि भारत ने महज 39 गेंद में ही जीत का लक्ष्य हासिल कर लिया। दोस्तों, इस जीत के बाद विराट कोहली और उपकप्तान रोहित शर्मा के अलावा टीम के कई और खिलाड़ी अचानक स्कॉटलैंड के ड्रेसिंग रूम में पहुंच गए। क्रिकेट स्कॉटलैंड ने इसकी कुछ तस्वीरें अपने ट्विटर हैंडल से शेयर की। इसमें कोहली स्कॉटलैंड के खिलाड़ियों से बात करते नजर आए। विराट और रोहित जब बातें कर रहे थे तब स्कॉटलैंड के सभी खिलाड़ी बड़े ध्यान से खेल के इन दिग्गजों को सुन रहे थे। इस तस्वीर को शेयर करने के साथ स्कॉटलैंड क्रिकेट ने लिखा, हम आपका बेहद सम्मान करते हैं विराट, जो अपने हमारी जीत के लिए वक्त निकाला। दोस्तों, वाकई में भारतीय टीम के दिग्गज कोहली और रोहित जैसे खिलाड़ियों ने दिखा दिया कि जीत हासिल करना ही मानवता नहीं है, बल्कि हारने के बाद भी उस टीम को पूरा सपोर्ट करना ही असली खिलाड़ी होता है। आप ऐसा किसी भी खिलाड़ी से नहीं देखे होंगे जो विरोधी टीम की हौसला बढ़ाए, उनके कमरे में जाकर बात करे। इसके लिए तो हमारे इन खिलाड़ियों को हम सलाम करते हैं और इन खिलाड़ियों की तारीफ खुद स्कॉटलैंड क्रिकेट ने भी की है। दोस्तों, इस मैच में विराट ने टॉस जीतने के बाद गेंदबाजी का फैसला किया था, तो भारतीय गेंदबाज कप्तान के इस फैसले पर खरे उतरे और स्कॉटलैंड की पूरी टीम को सिर्फ 85 रन पर ढेर कर दिया। भारत के लिए मोहम्मद शमी ने 3, रविंद्र जडेजा ने 3 और जसप्रीत बुमराह ने 2 विकेट झटके। भारत को नेट रन रेट में अफगानिस्तान से आगे निकलने के लिए 7.1 ओवर में लक्ष्य का पीछा करने की जरूरत थी। जवाब में केएल राहुल के 18 गेंद पर अर्धशतक के बदौलत भारत ने 6.3 ओवर में जीत के टारगेट को हासिल कर लिया।